आपके फेवरेट शो nima denzongpa में आगे क्या होने वाला है, चलिए ये दोस्तों बात करते हैं। एपिसोड में हम देखते हैं siya nima को बोलती है, पहले तो आपको manya की स्टेटमेंट पर बिल्कुल भी डाउट नहीं था और जब आपके नए पति पर बात आ गई तो अचानक से आपको सब कुछ गलत लग रहा है। nima कहती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, जब manya का एक्सीडेंट हुआ तब विराट साहब मेरे साथ थे, पर siya को यकीन नहीं होता। आगे रनीसा महेंद्र को फ़ोन करती है और कहती है, तुम्हें क्या ज़रूरत थी बच्चों के साथ घूमने जाने की, बबीता जैसी खानदानी लड़की तुम्हें कहाँ मिलेगी। आगे paras रनीसा की सारी बातें सुन लेता है और रनीसा के चेहरे का रंग उड़ जाता है। paras बहुत सुनाता है रनीसा को और फिर paras की माँ कहती है, इसका मतलब manya बिल्कुल सही थी। आगे paras कहता है, वो बेचारी कब से कहे जा रही थी कि कुछ गड़बड़ है, पर हम ये रानी दादी की बातें मान रहे थे। उसके आगे रनीसा बहुत कुछ गलत बोल जाती है बबीता को लेकर और फिर paras की दादी हाथ उठाती है रनीसा पर। उसके बाद विराट की माँ क्रिश को बहुत भला बुरा कहती है। वो कहती है कि तू तेरी माँ की कोख में ही क्यों नहीं मर गया, मनहूस हो तुम, तेरी जिद के कारण ही ये सब हुआ है। उसके बाद nima विराट को जेल से बाहर निकालती है और कहती है, manya ने एफआईआर वापस ले ली है। उसके बाद paras की दादी manya से माफ़ी मांगती है, रोती है manya के सामने और फिर manya उन्हें माफ़ कर देती है। उसके बाद nima और विराट कंप्लेन लिखवाते हैं और पुलिस से असली गुनहगार को पकड़ने को कहते हैं। manya को discharge मिलता है और nima manya का हौसला बढ़ाती है। उसके बाद siya फिर से बदतमीजी करती है nima और विराट से और nima siya को वार्निंग देती है। आगे विराट manya से प्रॉमिस करता है कि वो असली गुनहगार को सज़ा दिलवाएगा और यहीं पर एपिसोड ख़त्म हो जाता है। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ।